Hello everyone and welcome back. So all kdrama watchers के लिए मैं कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ अपना दिल थाम कर बैठ जाइए, बिकॉज़ ये एक Japanese drama है और इसमें स्टोरी एकदम सुपर फास्ट जेट की तरह चलेगी, जैसे कि जापान की सुपर फास्ट ट्रेन चलती है। ये एक वेबटून बेस्ड drama है। इसमें हमारी फीमेल लीड का नाम है रिशा, हमारे मेल लीड का नाम है हिरोतो और इसके बाद स्टोरी स्टार्ट होती है। दरअसल रिशा एक बहुत ही सीधी साधी लड़की है, उसका किसी से आज तक बॉन्ड नहीं बना, उसका डेटिंग एक्सपीरियंस एकदम ज़ीरो है। वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, लड़की उसे हर जगह अप्रोच करते हैं बट वो सभी से मना कर देती है कि नहीं वो इंटरेस्टेड नहीं है। यहीं पर जब वो जा रही होती तभी कुछ लड़के उसका नंबर मांगते हैं, तभी कहती है कि नहीं उसके आज खुद प्लान्स हैं। इसके बाद वो कैफ़े में जाती है, यहाँ पर वो काफ़ी मैरिज भी हो रही थी और कहती है कि वो हमेशा से सिंगल ही है और उसका कभी कोई बॉयफ्रेंड नहीं बना, उसकी लाइफ बोरिंग चल रही है। इसके बाद एक लड़का उसे अप्रोच करता है और कहता है कि क्या आप, क्या तुम आज फ्री हो रिशा? तभी वो कहती है कि नहीं वो फ्री नहीं है, उसके खुद के प्लान है। तो वो कहता है कि प्लीज़ मुझे अपना नंबर दे दो। इसके बाद उसका हाथ पकड़ लेता है। तभी यहाँ पर रिशा वहाँ से भागने लगती है। अगर ऐसे भागेगी तो लड़का पटेगा कैसे, अब ये तो रिशा ही जाने। यहीं पर हमारा मेन लीड हीरो तो आकर उसे अप्रोच करता है और उसे गले लगाकर कहता है कि तुम कहाँ पर थी, और वो उसे ऐसे बिहेव कर रहा था जैसे उसका जाना पहचाना बॉयफ्रेंड हो। तभी यहाँ पर रिशा उसके साथ चली जाती है, वो लड़का भी उसका पीछा छोड़ देता है। इसके बाद हीरो तो उसे अपनी छाते में छिपा कर बाहर लाता है। इसका रिशा उसे थैंक यू बोलती है क्योंकि उसने उस लड़के से बचने में उसकी हेल्प की थी। तभी यहाँ पर हीरो तो कहता है कि और वेलकम. यहाँ पर हीरो तो काफ़ी ज़्यादा हैंडसम तो था, उसका वेल मैनर्ड बिहेवियर रिशा को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। कहती है कि थैंक यू, आपने मेरी बहुत सारी हेल्प की, लेकिन आपको मैं सॉरी भी कहना चाहती हूँ बिकॉज़ मेरी वजह से आपको कोई दिक्कत भी हुई होगी तो आई एम सॉरी। ये भी हीरो तो कहता है कि नो इट्स ऑल राइट, क्या तुम आज फ्री हो? मतलब सीधा सीधा बंदा लाइन मार रहा था। तभी यहाँ पर रिशा को भी हीरो तो पसंद आता है। तभी वो कहती है कि हाँ वो आज फ्री है। इसके बाद ये दोनों इसके बाद ये दोनों डिनर डेट पर जाते हैं। यहाँ पर रिशा कुछ भी नहीं कह पा रही थी और वो हीरो तो की शक्ल की तरफ भी नहीं देख रही थी बिकॉज़ वो पहली बार किसी लड़की के साथ डेट पर आई है और पहली बार किसी से नॉर्मली बात करने वाली है। यहीं पर हीरो तो कहता है कि फाइनली तुमने मेरे चेहरे की तरफ देखा तो था। वो कहता है क्या तुम ड्रिंक करना चाहोगी? यहाँ पर रिशा ने कभी ड्रिंक नहीं की थी, पर वो कहती है कि हाँ हाँ वो करेगी, बट थोड़ा हिचकिचाती भी है। उसका पहला एक्सपीरियंस थोड़ा सही तो चल रहा था बट काफ़ी फास्ट फास्ट था। हम हिरोतो की बात करें तो वो एक बिजनेसमैन है और उसकी एज थर्टी टू थर्टी वन है। और यहीं पर हम रिशा की बात करें तो वो एक स्वीट सिक्सटीन, मतलब स्वीट सिक्सटीन तो नहीं, वो twenty year old college student है। और यहाँ पर उसका अब डेटिंग एक्सपीरियंस एक काफ़ी उसकी एज के हिसाब से ओल्ड मैन से होने वाला है। यहीं पर हीरो तो उसे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करता है और रिशा को भी हीरो तो पसंद ही आ रहा था।
जब रिशा ड्रिंक करती है तो उसे काफ़ी जल्दी चढ़ जाती है और हीरो तो बड़े उसे प्यार से देख रहा होता है कि ये कितनी ज़्यादा क्यूट है। दरअसल हीरो तो भी हीरो तो भी रियली रिशा में इंटरेस्टेड था। इसके बाद जब रिशा वहाँ पर बेहोश हो जाती है तो हीरो तो उसे उठाकर अपने घर ले जाता है। आँख खुलती है तो वो देखती है कि वो हीरो तो के घर पर है। इसके बाद कहती है कि क्या मतलब एक दिन की डेट के बाद मैं उसके घर पर आ गई। इसके बाद जब बाहर जाती है तो हीरो तो उसके लिए कॉफ़ी बना रहा था। यहाँ पर हीरो तो काफ़ी हैंडसम तो था ही और वो आज भी लग रहा था। इसके बाद रिशा कहती है कि I am sorry, मैंने आपको परेशान किया था। हीरो तो कहता है कि चिंता मत करो, मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ, क्या हम डेटिंग स्टार्ट कर सकते हैं? रिशा को ये कुछ जल्दी लग रहा था बट रुको रुको यार, हमारी रिशा भी काफ़ी तेज़ी में है। सभी एक पेन ड्राइव ढूंढना स्टार्ट करते हैं, तभी हीरो तो भी ढूंढ रहा था और रिशा भी। रिशा को वो पेन ड्राइव मिल जाती है पर वो गलती से हीरोतो से टकरा कर सोफे पर गिर जाती है। तभी हीरो तो उसके काफ़ी पास था। हीरो तो उसे किस करने वाला ही होता है बट वो फिर उठ जाता है और कहता है कि I am sorry, तुम्हें ऑकवर्ड लगेगा ना। तब यहाँ पर रिशा भी काफ़ी सुपर फास्ट रहती है और कहती है कि नहीं कोई दिक्कत नहीं है, मैं भी तुम्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद करती हूँ, तो हम डेटिंग स्टार्ट कर सकते हैं। इसके बाद इन दोनों की डेटिंग स्टार्ट होती है और हीरो तो रिशा को पहली बार किस करता है। रिशा ऐसा सोच रही थी कि शायद वो हीरो तो के लायक नहीं है, बट वो अपने आप को बिल्ड कर लेगी because हीरो तो बहुत ही वेल मैनर्ड इंसान है और उसे ऐसा ही बॉयफ्रेंड चाहिए था जो कि उसका हमेशा ख्याल रखे और उसका फर्स्ट एंड लास्ट मैन बने, ना कि उसे बीच में छोड़कर कभी भी चला जाए। हीरो तो रिशा को गले लगाता है और कहता है कि ईशा चान, मैंने ऐसा कभी भी किसी के साथ फील नहीं किया है, पर तुम पहली ऐसी वुमेन जिसने मुझे इतना अच्छा फील करवाया है, उसकी पहली एंड लास्ट वुमेन बनेगी। यहीं पर रिशा को भी सारी बातें अच्छी लग रही थी एंड हीरो तो काफ़ी चिकनी चुपड़ी बातें उसे पूछता है। इसके बाद रिशा कैफ़े में बैठी होती है जिसमें हीरो तो और वो पहली बार मिले थे। इसके बाद अपनी बेस्ट फ्रेंड से बात करती है और कहती है क्या तुम्हारा बॉयफ्रेंड बन गया? तो रिशा कहती है कि हाँ वो काफ़ी ज़्यादा हैंडसम है और अच्छा भी है। तभी इसकी फ्रेंड कहती है कि कहती है कि सुन यार, ऐसे किसी भी एक नाइट में मैन से मिलने के बाद उसके प्यार में मत पड़ जाना, और मुझे पता है कि ऐसे कई सारे आवारा बिजनेसमैन घूमते हैं जो कि तुम्हें अपने प्यार में फंसा सकते हैं, उसके बाद वो तुम्हें घंटा भी भाव नहीं देंगे, बस तुम्हारे जो एडवांटेज है वो लेंगे। तभी रिशा कहती है कि नहीं हीरो तो ऐसा नहीं है। तो वो कहती है कि ठीक है अब वो तेरे ऊपर है, मैंने तो अपने ओपिनियन दे दिए, बट बचकर रहना, मुझे नहीं लगता वो बंदा सही होगा। तभी रिशा कहती है कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, हीरो तो बहुत ही अच्छा है, मैं उसके बारे में एक शब्द नहीं सुन सकती। इसके बाद वो सोचती है कि वो हीरो को कॉल लगाए कि ना लगाए, फिर वो सोचती है कि नहीं वो उसका बॉयफ्रेंड है तो कॉल तो लगा ही सकती है, इट्स नॉट दैट बैड. इसके बाद वो हीरो को कॉल लगाती है, यहीं पर हीरो तो उसका फ़ोन उठाता है, तभी वो एक और लड़की की आवाज़ उसके फ़ोन में से सुनती है। इसके बाद रिशा जल्दी से फ़ोन कट कर देती है और उसे लगता है कि ये क्या हुआ, क्या हीरो तो मुझे सच में धोखा देगा। इसके बाद जब वो बाहर निकलती है और वो हीरो तो का काफ़ी वेट कर चुकी थी बट हीरो तो नहीं आया था। बाद जब बाहर ही निकलती है तभी हीरो तो दौड़ कर उसे बैक हग करता है और कहता है कि रिशा चंद तुम्हारा फ़ोन आया तो मैं दौड़कर अपनी कंपनी से बाहर भागते हुए तुम्हारे पास आ गया, तुम ऐसा मत सोचो कि मैं तुम्हें पसंद नहीं करता, मैं तुम्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद करता हूँ और मैं तुम्हें कभी भी छोड़कर नहीं जाऊँगा, I am sorry कि मैं इतना लेट हो गया। तभी रिशा कहती है कि इट्स ऑल राइट, मैं ऐसा कुछ बोल ही नहीं रही।
और उसने उसे काफ़ी ज़्यादा मिस भी किया। तभी यहाँ पर रिशा कहती है कि हाँ उसने भी। हिरोतो को लगता है शायद रिशा गुस्सा होगी, पर रिशा कुछ भी नहीं कहती। हिरोतो से बताता है कि उसने कल का डे ऑफ लिया है। तभी यहाँ पर रिशा कहती है कि अच्छी बात है, अब मैं अपने रिलेशनशिप को और भी समझने में टाइम मिल जाएगा। यहीं पर हिरोतो कहता है कि आज हम नाइट साथ स्पेंड करेंगे, तो अपने आप को वेल प्रिपेयर करके आना। तभी यहाँ पर रिशा सोचती है कि क्या इतनी जल्दी। रिशा उसके घर पर पहुँच जाती है। यहाँ पर हीरो तो उसे किस करने वाला होता है, पर रिशा अपनी आंखें बंद कर लेती है। तभी हीरो को लगता है शायद रिशा अभी इसके लिए तैयार नहीं है। इसके बाद वो कहता है कि आगे से इतना क्यूट सा फेस मत बनाना, मैं अपने आप को बार बार होल्ड बैक नहीं कर सकता। तभी रिशा को लगता है शायद उसने हिरोतो को गुस्सा कर दिया। यहाँ पर हिरोतो बारिश को देखने लगता है। इसके बाद रिशा भी वहीं पे बैठ जाती है और कहती है कि बारिश कितनी ज़्यादा प्यारी होती है ना। तभी हिरोतो कहता है कि उसे बारिश पसंद नहीं है, पर रिशा के साथ उसे ये रेन भी अच्छी लग रही है। तो वो कहता है कि जब तक वो उसके साइड है तो उसे रेनी डेज जितना ज़्यादा बुरे नहीं लगते। इसके बाद यहाँ पर रिशा अपने मन में सोच रही थी कि वो बस हिरोतो को बहुत ही ज़्यादा टाइट हक करना चाहती है। यहीं पर हिरोतो उसकी मन की बात उसे कहे बिना समझ जाता है और कहता है कि आओ तुम मुझे हक कर सकते हो। इसके बाद रिशा भागकर हिरोतो को हक करती है। इसके बाद हिरोतो से बताता है कि तुम मुझे फुकागी सामा कहना बंद करो, तुम मेरा नाम हिरोतो ले सकती हो। उसके बाद रिशा काफ़ी डरते हुए उसका नाम हिरोतो लेती है। तभी वो कहता है कि हिरोतो काफ़ी ज़्यादा क्यूट नेम है और ये मेरा फैमिलियर है, तो तुम मुझे यही बुलाना। फुकागी समा कुछ ऑकवर्ड सा हो गया, मतलब जैसा कि तुम मुझे जानती नहीं हो, अब तो हम गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है ना। हेड पर किस करता है। इसके बाद हिरोतो कहता है कि हमें सो जाना चाहिए, तो तुम जाकर सो जाओ। तभी यहाँ पर रिशा कहती है कि उसे भी सोना नहीं है। इसके बाद ये दोनों एक नाइट साथ में स्पेंड करते हैं और इसके बाद जब रिशा की बीच नाइट में आँख खुलती है तो वो हिरोतो को किसी से बात करते हुए सुनती है और उसे पता चलता है कि हिरोतो उसी के बारे में बात कर रहा है। तभी यहाँ पर वो सोचती है कि आखिर ये इंसान है कौन और मेरे बारे में इतनी देर रात को बात कैसे। इसके बाद वो कहती है कि क्या मैंने कुछ गलत कर दिया या फिर मेरी ज़िंदगी में कुछ गलत होने वाला है। एंड इसी सस्पेंस के साथ ये पार्ट यहीं पे ख़त्म हो जाता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, ठीक है गाइस।